मोदी सरकार ने जब से देश की सत्ता संभाली है, तब से वो लगातार निजीकरण की नीति की तरफ अपने कदम बढ़ा रही है और खासकर वो बैंकिंग सेक्टर में Privatization पर जोर दे रही है। इसलिए एक के बाद एक बैंकों से हिस्सेदारी बेचकर अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो रही है। अब इस कड़ी में दो और बैंकों के नाम शामिल हो गए। तो अब किस किस बैंक की है बारी, जिसकी लिस्ट हो गई है जारी, देखिए ये रिपोर्ट। देश की स्थिति को सुधारना सरकार का काम है, देश में विकास को बढ़ावा देना सरकार का काम है, कंपनियों को पटरी पर लाना सरकार का काम है, लेकिन सरकार इन सभी कामों में नाकामी कर रही है। इसलिए वो अपनी गलतियों को छिपाने और जिम्मेदारी से मुंह मोड़ने के लिए लगातार निजीकरण की राह पर कदम बढ़ा रही है। केंद्र ने दो सरकारी बैंकों के निजीकरण पर मोहर लगा दी। नीति आयोग की रिपोर्ट के बाद Central Bank ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज बैंक को विनिवेश के लिए चुना गया। दोनों बैंकों में सरकार चरणबद्ध तरीके से अपनी हिस्सेदारी घटाएगी और पहले चरण में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी बेची जा सकती है। सूत्रों के मुताबिक दोनों बैंकों के निजीकरण के लिए केंद्र सरकार बैंकिंग नियमन एक्ट में बदलाव के साथ कुछ कानून में भी संशोधन करेगी। साथ ही आरबीआई से भी इस पर अंतिम सलाह ली जाएगी। सरकार के इस फैसले को लेकर अब सवाल उठने शुरू हो गए हैं। कुछ बाजार विश्लेषकों का कहना है कि महामारी में दोनों बैंकों की हिस्सेदारी बेचना सरकार के लिए बड़ी चुनौती होगी। पिछले साल भी सरकार ने दो लाख दस हजार करोड़ रुपए विनिवेश से जुटाने का लक्ष्य बनाया था, जो हासिल नहीं हो सका। इस पर सतर्क रहना होगा। इसी तरह की चेतावनी सरकार को बार-बार दी जा रही है, लेकिन वो सुधर नहीं रही है। यहाँ तक कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने तो बजट के वक्त ही साफ कर दिया था कि अब की बार निजीकरण की बढ़ेगी रफ्तार। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2021-22 में दो बैंकों और एक बीमा कंपनी के विनिवेश के जरिए एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए जुटाने की घोषणा की थी। इसी घोषणा के बाद बैंकों को लगातार बेचा जा रहा है। इस बिक्री पर सरकार की किरकिरी हो रही है। DBLIVE ki report.